हेलो friends, आज हम बनाने जा रहे हैं keeme ki kachori, जिसके लिए हमने लिया है मटन का आधा किलो कीमा, जिसे हमने धोकर बिल्कुल साफ़ कर लिया है। और साथ में लेते हैं इसके तो यहाँ ले लिए हमने 250 ग्राम चने की दाल, एक प्याज है, 10 से 15 हमारे पास लाल मिर्च है, ये तेज़ वाली लाल मिर्च है। यहाँ हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं। ये हमने दो पुत्ती लहसुन के लिए जिन्हें छील ली हैं, तीन छोटी इलायची हैं, चार लौंग हैं, एक चम्मच काली मिर्च है, आधा छोटा चम्मच हल्दी है, एक चम्मच धनिया है साबुत और एक चम्मच ज़ीरा। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। यहाँ सबसे पहले डाल लेते हैं कीमा। यहाँ हमें कोई ऑयल वगैरह कुछ यूज़ नहीं करना है, खाली कीमा ऐसे ही डालना है कुकर में। इसके साथ हमने ये चने की दाल धो ली है, साफ़ कर ली है। ये दाल भी इसमें डाल देते हैं। तो ये दाल भी हमने इसमें डाल दी है सारी। अब इसी के साथ डाल देंगे सारे ये मसाले। जो हमने एक प्याज ली थी वो इसमें काट कर डाल देंगे। ज़्यादा मैंने बारीक नहीं काटी है, ऐसे ही रफली काट के डाली हैं। ये प्याज मिर्चें जो होती हैं हमारी, एक में से दो करके डाल देंगे। एक में से दो मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि पीसने में आसान रहती हैं ये। अगर चा आप चाहो तो साबुत भी डाल सकते हो। और इसमें डाल दूँगी मैं ये डेढ़ चम्मच नमक। और अब इसमें डल जाएगा पानी। पानी मुझे बिल्कुल लेवल में लेना है, जितना हमारे कीमा और दाल ये होगा बिल्कुल इसके लेवल में लेना है, उससे ऊपर नहीं लेना। ये देखिए एक गिलास मैंने पानी लिया है, एक कप, आधा और डाल लेती हूँ, भी लेवल नहीं हुआ है, आधा कप और डालती हूँ। बिल्कुल मुझे लेवल में रखना है।
तो देखिए मैंने डेढ़ कप पानी लिया है यहाँ। आप इस तरीके से हिलाकर देखें, देखिए लेवल में बिल्कुल ऊपर नहीं आ रहा है उससे। बस इतना ही रखना है पानी इसमें। आजकल बरसात चल रही है, बारिश बहुत हो रही है और जब बारिश होती है तो मेरे घर में ये ज़रूर बनती हैं। सच में बहुत टेस्टी लगती हैं, आप भी कभी ट्राई करना। तो इसको कर देते हैं बंद और इसको गला लेते हैं बिल्कुल अच्छे से। दाल भी गल जाए, हमारा कीमा भी गल जाए। तो वो हमने रख दिया है। यहाँ ले लेते हैं इतने अपनी दो प्याज ली हैं, कुछ हरी मिर्चें हैं, थोड़ा सा हरा धनिया इन्हें काट लेते हैं बारीक। तो ये देखा हमने ये निकाल लिया है, ये हमारा गल गया है। इस तरीके से मैंने इसमें बाउल में खाली कर लिया है। इसको मुझे पीसना है। यहाँ मैंने लिया है सिलबट्टा, क्योंकि मुझे मिक्सी में नहीं पीसना है इसको, मुझे हाथ से ही पीसना है सिल पर, क्योंकि सिल पर पीसेंगे तो इसका रेशा बहुत अच्छा एकदम खिंचता है, बहुत अच्छा पीसेगा ये। इस तरीके से मिर्ची मसाले सब इसमें पिस जाएंगे हमारे। तो सारा कीमा हम इसी तरीके से पीस लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा सारा पीस गया है, कितना अच्छा हमने बारीक पीस लिया है बिल्कुल। अब इसमें अपना कटा हुआ सामान भी डाल देंगे, हरी मिर्चें, हरा धनिया, प्याज। प्याज हमने दो ली थी, बिल्कुल बारीक काट लिए उनको। और ये ले लेंगे धनिया। इसको बहुत अच्छे से, अच्छे तरीके से मिक्स कर लें इसमें, क्योंकि ये बहुत टाइट हो जाता है तो ये जल्दी नहीं होता। इसको हाथों से टाइट होकर के इसको अच्छे से मिक्स कर लें बिल्कुल प्याज वगैरह। तो ये देखिए हमने कर लिया इसको मिक्स। तो चलिए करते हैं इसकी बनाने की तैयारी। यहाँ मैंने हाथों पर अपने तेल लगा लिया है और आटा ले लिया है मैंने यहाँ। तो इसको इस तरीके से फैला लेंगे, जितना हम रोटी के लिए लेते हैं उससे थोड़ा लेंगे। और ये डाल दिया मैंने इसमें डेढ़ चम्मच कीमा। और इसका पेड़ा तैयार कर लेंगे। इसी तरीके से बंद करना है इसको, खुला ना हो कहीं से भी। बिल्कुल अच्छे से बंद कर लिया है हमने इसको। अगर इसमें क्रैक आते हैं तो ये फिर फट जाती हैं उसमें। तो यहाँ लगा लिया हमने थोड़ा और तेल हाथ पर। अब हम इसे हाथों से इसी तरीके से दबा कर इसे अब कचौरी का शेप देंगे। ये देखिए किनारे हम किस तरीके से पतले कर रहे हैं इसके। इसी तरीके से आप भी दबा कर इसको सही से कचौरी बना लें। अगर आपसे हाथ से नहीं बनती हैं तो आप बेलन से ही बेल सकते हैं इसको।
ये देखिए, इस तरीके से किनारे आपको पतले रखने, किनारे मोटे ना करें। ये बनाकर मैंने रख ली है। इसी तरीके से सारी कचौरी बनाकर रख लें। ये देखिए, ये बना ली है मैंने ये। तो चलिए चल कर इन्हें तलते हैं। ये कर लिया है मैंने तेल गरम, इसमें डाल देते हैं। जब तक कि हमारी कचौरी ऊपर नहीं आ जाती तब तक इसमें हम दूसरी नहीं डालेंगे। ये देखिए, ये ऊपर आ गई है, हमने इसके बाद दूसरी डाली है इसमें। अगर एक साथ डाल देंगे तो ये चिपक जाएंगी आपस में। और इसको तेल के नीचे अंदर इसको डुबो डुबो कर इसी तरीके से सेकना है, नहीं तो ये फूलेंगी नहीं। ये देखिए, ये फूलना शुरू हो गई हैं। जब कचौरी हमारी डालने के बाद ऊपर आ जाए उसके बाद में ही हमें दूसरी डालनी है। ये देखिए, फूलना शुरू हो गई हैं और इन्हें लाइट गोल्डन ब्राउन कर लेना है हमें सेकते हुए। ये देखिए, कलर इनका चेंज होने लगा है। पलट पलट कर आप इसी तरीके से घुमाते हुए सेकें, एक तरफ से ना छोड़ें, नहीं तो जल जाएंगी ये। तो ये होने लगी हैं ब्राउन, ये सेकने लगी हैं। तो चलिए इन्हें निकाल लेते हैं। ये देखिए, यही कलर चाहिए हमें इसका। ये सेक कर हो गई है तैयार, इन्हें निकाल लेते हैं। इसी तरीके से और भी सेक लेते हैं। ये देखिए, ये कितनी फूली है हमारी, बिल्कुल लाइट गोल्डन होने दें। अगर पेड़ा बनाते में उसमें क्रैक आ जाएंगे तो वो इस तरीके से फूलेंगी नहीं, फिर उनमें तेल उनमें अंदर एब्जॉर्ब हो जाता है, वो खाने में भी अच्छी नहीं लगती हैं। ये देखिए, एक तरफ से हमने गोल्डन ब्राउन कर ली है ये कलर, दूसरी साइड से भी ऐसी होने देते हैं। तो ये हो चुकी हैं, चलिए इन्हें निकाल लेते हैं। तो ये Recipe हमारी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।